Welcome back to Kapoor kitchen. आज बनाते हैं मोदक। मोदक बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, उसमें चार चम्मच Desi Ghee डालेंगे। घी को मेल्ट होने देंगे। मेल्ट होने के बाद में एक कप Besan डालेंगे उसके अंदर और उसे मिक्स करेंगे। और ये पूरा प्रोसीजर लो मीडियम गैस पे ही होगा, इसमें गैस को तेज़ नहीं करना या। और उसके बाद में इसे मिक्स करते जाएंगे। Besan घी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो गया है। देखिए थोड़ा ड्राई लग रहा है, लेकिन आप इसमें घी और मत डालिए, क्योंकि अभी थोड़ी देर बाद ये अपने आप जैसे जैसे भूनता जाएगा Besan और वैसे वैसे वो अपना घी रिलीज़ करता जाएगा। तो इसे ड्राई पे ही बनाइए। देखिए धीरे धीरे ये सॉफ्ट होते जा रहा है। देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो गया है अब ये बनते बनते। अब इसे अच्छे से भूनेंगे जब तक इसके अंदर से अच्छे से खुशबू ना आने लग जाए। अब जब यहाँ इस पोजीशन पे पहुँच जाए तो इसमें थ्री फोर्थ कप यानी कि एक कप से थोड़ी सी कम चीनी डाल देंगे। चीनी आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और इसमें आधा कप दूध डाल देंगे। दूध में आप केसर डाल के डाल सकते हैं या फिर हल्का सा food colour, yellow food colour डाल सकते हैं। मैंने Yellow Food color डाला है हल्का सा, इससे इसका कलर थोड़ा और अच्छा हो जाएगा। और इसको ये बिल्कुल फर्म करना है अच्छे से मिक्स करते हुए, बिल्कुल स्मूथ कर दिया और इसमें ताकि लम्स नहीं रहें। इसमें फिर आधा चम्मच छोटी Elaichi Powder डाल दिया और इसे अब मिक्स करते जाएंगे ताकि ये साइड छोड़ने लग जाए पैन। अब धीरे धीरे इसे मिक्स करते रहेंगे और अच्छे से पकाएंगे ताकि दूध और चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए। जब ये लगे कि लगभग रेडी होने वाला है, तीन चार मिनट की कसर रह गई है, तो इसमें आधा आधा कप Milk Powder डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये डो थोड़ा थिक हो गया है, अब इसको थोड़ा सा और पकाना है। अभी दो चार मिनट के लिए अभी और पकाएंगे। और अभी धीरे धीरे पैन को छोड़ने लग गया है। ये देखिए लगभग बिल्कुल छोड़ दिया। अब ये पोजीशन पे बिल्कुल ये रेडी हो गया है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब एक दूसरा बाउल लेंगे और इसकी स्टफिंग रेडी करेंगे। अब इसमें मैंने दस पंद्रह काजू, दस पंद्रह बादाम को बारीक काट के और तीन चार चम्मच नारियल का बूरा यानी कि Desiccated coconut डाल के इसे मिक्स किया है और एक डेढ़ चम्मच दूध डाल के इसे बाइंड कर लिया है। ये इसकी स्टफिंग रेडी हो जाएगी। ये देखिए इसे पूरा बाइंड हो गया है। अब इसके मैं छोटे छोटे बॉल्स बना लूँगी ताकि स्टफिंग करते टाइम हमें इजी रहे और इक्वल बॉल्स जाएं उसके अंदर, इक्वल स्टफिंग हो।
तो ये देखिए, इस तरह से बॉल्स मैंने बना के सारी बॉल्स रेडी कर ली। अब आते हैं डो की तरफ। अब हमारा डो ठंडा हो चुका है। अब ऐसा एक मोल्ड आराम से मार्केट में मिल जाता है, लेंगे और उसे अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। घी से ग्रीस करने में इस तरह बंद कर लेंगे और जो डो बनाया है हमने बेसन का, उसे अंदर फिल करेंगे। फिल करने के बाद में उसको अच्छे से फिंगर्स से दबा के चारों तरफ लगाएंगे, अंदर की तरफ। जो इसकी वॉल्स हैं ना, उसको अच्छे से दबाएंगे उस तरफ। और उसके बाद में सेंटर खाली हो गया। अब सेंटर में जो ड्राई फ्रूट की बॉल बनाई है वो डाल के और बाकी इसको ढक्कन की तरह एक तरह से फिर डो से बंद कर देंगे। ये देखिए खोला और ये देखिए मोदक रेडी हो गया। ये देखा कितना आसान है ना बनाना। इसी तरह हम सारे मोदक रेडी कर लेंगे। और इस रक्षाबंधन पे अपने भाइयों को घर में अपने हाथ से मिठाई बना के खिलाइए और राखी बांधिए। हैप्पी रक्षाबंधन।